नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग अब ब्रीफ इस्ट्री ऑफ मॉडरन इंडिया स्पेक्ट्रम की जो राजी वहीर जी की किताब इसकी बारवी वीडियो है ये नेचर एन लिमिटेशन्स और रीजनल स्टेट्स विछली वार खतम कर लिया तो सोशियो एकनॉमिक कंडिशन्स पे थे जिसमें आज शुरू करेंगे सोसाइटल सेटप से ये सब बाते आपको कब समझ में आएंगी जब इस किताब को आप अपने सामने खोल के बैठेंगे औ दूसरा नोट्स में ज़्यादा दे दूँगा तो जो वीडियो को अफ्लोड करने की स्पीड है वो कम हो जाएगी तीन वीडियो मैं कम से कम आदे आदे घंटे की रोज अप्लोड करता हूँ अभी अकेली जाने या नौकली भी करता हूँ में इस स्यादा नहीं कर सकता पिलाल अभी के लिए अक्टूबर में आपका UPSC Prelims का एक्जाम है UPCS भी शायद अक्टूबर में ही पढ़ रहा है 2020 में उससे पहले ये किताब मैं पूरी कोशिश करूँगा कि खतम हो जाए ठ शुरुआत करते हैं societal setup से I hope आपने बुक खोल रही होगी अपने सामने देखे अठावी शताबदी के अगर इंडियन सोसाइटी के बात की जा तो अब विसी बात है उस समय की इंडियन सोसाइटी को आप modern तो कहा है नहीं सकते modern कैसे बोलोगे आप सोचिए आज की इंडियन सोसाइटी में कास्ट सिस्टम जैसे चीजें exist करती है आज की modern इंडियन सोसाइटी में हम 2020 में रहे हैं तो लोग सूपर स्टीशन को मानते हैं कि भाया साड़क पर चल लो बिल्ली रास्ता काट गई तो रुप जाओ तो जब आज लोगों की thinking backward हो रखी है तो आप सोची आठारवी शताब्दी के इंडिया की तो क्या हायल कर रही होगी बिल्कुल traditional outlook बिल्कुल traditional stagnation वो modernity की तरफ जाने को तयारी नहीं थे ये problem था लेकिन हाँ आप देखोगे दोस्तों कि भले ही society अलग अलग चीजों पर ब होते हैं कि मैं इस जगा का हूँ मैं इस जगा का हूँ tribal elements थे भाई मैं इस tribe का हूँ language वाला element था भाई मैं ये language बोलता हूँ वो language बोलता है तो distinctions थे society में बट एक broad cultural unity थी हमेशा से इंडिया में अलग-अलग caste के अलग-अलग religion के अलग-अलग region के लोग साथ में रहते हैं हमारा देश आबाद हुआ था और इंडिया पाकिस्तान में बन गया था खेर वो एक अलग-अलग बात है तो एक cultural unity थी despite of the fact कि society, caste, religion, region, tribe और language बढ़िवर फिट भी culture unity थी family के अगर आप setup देखोगे तो family mostly patriarchal थी, patriarchal मतलब घर के male members की चलती थी, ठीक है female members को जादा ध्यान नहीं दिया चलता था caste एक important role play करती थी हिंदूस की life में, चुकि जो high caste हिंदू थे, ब्रह्मन और चत्री, उन्होंने सोचा, अगर हमको अपनी ताकत बना के रखनी है, तो नीचे वालों को दबाना पड़ेगा, तो दबा रहे थे अचा एक खास बाती है कि देखे चार वणन तो हम सबको पता हैं, ब्रह्मन शुद्र और आपका वैश और चत्री, इन चार वणनों के अलावा भी जो हिंदू सुसाइटी थी, वो बहुत सारी छोटी-छोटी सबकास्ट में बटी हुई थी, और वो छोटी-छोटी सबकास में बाट के, पता क्या कर दियाता लोगोंने, इस सुसाइटी को बाट दिया था काम के हिसाब से, जिसे आप भी भी अगर आप उपी के, या बिहार के किसी रूरल इलाके में, ये सबर्बन इलाके में रहते हो, तो अक्सर कर आप लोगों कहते देखोगे, ढ़तोगे, अपड़ेत है, समझ के तो बहुत सारी subcast बन गयी थी, अलग-अलग जो काम थे, तो भाई, मानलो एक कुमार है, पॉर्टर है, तो बहले घड़े बनाता है, पर उसको भोलेंगे, अरे भाई कुमार की घर चले जो, ये भी नहीं कहा जा सकता कि कास्ट सिस्टम जो था और जो सब कास्ट सिस्टम था वो बुलकुल हर जगा पूरे इंडिया में फिक्स हो गया था इंडिया में बहुत सी ऐसी जगह हैं थी जहां पे लोगों ने अपनी काबलियत कितम को अपने आपको सोसाइटी में उपर उठाया मतलब वो अपनी कास्ट से उपर उठाय कर वो कोई दूसरा अच्छा काम करते हैं तो वो उपर आए तो कभी-कभी आप देखोगे कि जो बिल्कुल लोवर कास्ट के लोग थे उन्होंने भी अपनी मिलिटरी स्किल्स के दम पे मिलिटरी हरारकी में उपर आते हूँ है आपको नजर आएंगे तो भले ही सब कास्ट के नाम पे पूरी हिंदु सोसाइटी को बाट रखा था और केवल हिंदु सोसाइटी नहीं इवहन मुस्रिम सोसाइटी में भी caste बनी ते उसके बारे मैं भी बात करेंगे उसके बावजूद भी जो काबिल लोग थे वो ऊपर आए मतलब ये जो सब caste और caste systems थे ये कुछ हिलाकों में strictly enforce हो रहे हैं और कुछ हिलाकों में थोड़े से fluid थे थोड़े exceptions थे और आप देखोगे दोस्तों, जो आदमी ताकतवर बन के उपर उठेगा न, ठीक है, वो पूरे चीज़ों को अपने हिसाब से बदल देगा, और जो कमजोर रहे गया, उसको और दबाते जाएंगे, यही हो रहा था, उस समय पे, फिर भाई, जो कास्ट के जो इन सब चीज़ों पे action लिया करती थी, ठीक है, अब बात की जाएंगे, हिंदू सुसाइटी तो कास्ट पे बटी थी, तो क्या मुस्लिम सुसाइटी तो कास्ट पे बटी थी, देखिए मुस्लिम सुसाइटी में कास्ट नहीं है, इसलाम में कास्ट नहीं है, इसलाम में यह होता है कि भाई, जितने भी लोग है, सब बराबर है, तो आप देखोगे, कि जब इसलाम धर्म इंडिया में आएगा, तो बहुत सारे जो लोवर कास्ट के लोग हैं हिंदू के, वो इसलाम में कनवर्ट होगे, क्यों convert होंगे, obvious ही बात है, हिंदु धरम में उनको equality नहीं मिली, उनको दबाया गया, तो वो विचारे करें, तो करें क्या, तो उनने बोला कि भाई, जहां हमें equality मिलेगी, जहां हमें इस्जत मिलेगी, हम वहाँ जाएंगे, तो वो मुस्लिम धरम में convert होगे, अच्छा धीरे अच्छाराणी रेस का है, यह अफगान रेस का है, यह तो इंडियन मुस्लिम है, इस तरीके से अलग-अलग रेस के मुस्लिम से अलग-अलग मानने लगेगा अपने आप, फिर उनकी tribes भी अलग-अलग थी दोस्तों, अफगान, अफगान स्थान में ही बहुस सारी अलग- तराइक ट्राइब का है, तो उनके अंदर इस बात पर रड़ाई हो जाएगी। पिर मुसलिम धर्म के अंदर लोगों में भी कुछ कास्ट मन गई थी। जैसर फॉर एमिया एक होते थे आपके शरीफ मुसलिम.. शरीफ मुस्लिम्स हाई क्लास थे और अजलस मुस्लिम्स थोड़ा सा लोग क्लास थे तो शरीफ मुस्लिम्स वो थे जिसमें नॉबल आते थे पढ़े लिखे लोग आते थे, स्कॉलर्स आते थे दोस्तों इसमें फिर पादरी मस्जिद में होते हैं न मौलाना साब तो priest आते थे, फिर जो army के affairs को देखते थे मुगल empire के time पे या किसी और Muslim राज में, वो लोग इसमें आते थे और दूसरे elf Muslims कौन थे जो कि lower class Muslims थे जो कि इस higher class में नहीं आते थे, तो यह जो शरीव Muslims थे या अजलब Muslims के साथ कुछ उस तरीके का व्यवार करते थे, जिस तरीके से high caste Hindu, lower caste Hindu के साथ व्यवार करते थे, तो कुछ हद तक Muslim society भी caste के हिसाफ से बटी हुई थी, लेकिन Muslim society में जो caste system बटा था वो उतना ख़तरनाक नहीं था जितना Hindu society का caste system था, Hindu society को तो पूरा ही caste सिस्टम के नाम पर बाट दिया Muslims में भी caste system आई बट थोड़ा कम आई उतना नहीं आया, और आप देखोगे कि Hindu society में जो caste सिस्टम की वज़े से बटवारा हुआ, उसकी वज़े से बहुत massive scale पे religious conversion सुरू होंगे इंडिया में वो भी 16, 17 और 18 हाला कि पहले से भी हो रहे थे अब बात करेंगे कि वोमन की क्या हालत थी उस टाइम पे तो जैसा कि मैंने पहले बताया, देखी जो system था, society का system था, वो patriarchal था, जो male member था वो राजा था कैरला में कुछ social groups को छोड़ दिया जाये, तो पूरी society में women's को दबाया जाता था, उनकी खुद की कोई individuality थी ही नहीं, वो एक individual है, जिनकी खुद की कुछ requirements है, इस तरीके की कोई सोच नहीं थी और यहाँ पे देखो को दोस्तों जो high class lady सीना, उनकी हालत ज़ादा खराब थी और low class lady की हालत थोड़ी इकम खराब थी, high class ladies ही, जैसे की nobles वगरा में और जो हिंदू high classes थी, उनकी ladies का क्या था कि भाया ये घर से बाहर ने निकलेंगी, ये घर के अंदर रहेंगी, परदा में रहेंगी, ये बाहर निकलेंगी ही ने, lower class women में तो ये हो जाता था दोस्तों की lower class में जो women's थी, उनको काम करके अपनी husband की मदद करनी होती, ये अगर धर का करसा चलाना है तो तो आपको lower class women agriculture field में काम करती हो नज़र आ जाएंगी, ताकि वो family income को बढ़ा सके, तो यहाँ पर एक contradiction देखने को मिलता है कि high class women को बाहर निकलने के permission नहीं थी, in fact, उनको पढ़ने की भी permission नहीं थी, मतलब घर पे भी बढ़ा रखा, तो भी उनको घर में दबा के रखो पढ़ने मत दो, ठीक है लेकिन low class women का पढ़ाई तो नहीं थी, बढ़ कम से कम वो बाहर निकलने कुछ काम तो कर रही थी, यह वाली बात थी फिर बहुत सारे exploitative custom चल ले तो society में तो उनको परदा करके रहना पढ़ता था, खासकर जो muslim movement थी, उनको continuously परदा करना था, सती की practice थी कि भाया, अगर आपका husband मन गया है तो जब husband की अर्थी चिता जलेगी तो आपको भी उस पर बठालते हैंगे, हिंदू society में कमसे मुस्लिम societies में इस तरी की कोई वो नहीं थी, आप देखेंगे कि किस हद तक हिंदू society की हालत खराप्ति गिरी हुई थी, कि एक husband मर गया, तो उसकी चिता के साथ लेड़ी को बठा दो, उसको भी जला दो, मतब उसकी कोई independent existence है ही नहीं independent existence तो वैसे ही नहीं थी जला भी दो यहाँ पे, मतब इस हिसाब का, उस समय का हिसाब ता आप सोची लेजेगो इस समय के दिमाग के लोगों का क्या mindset रहा होगा, तो आप यहाँ पे modernity के तो बात ही नहीं कर सकते जब यह हाला चल ले हैं फिर child marriage थी, छोटे-छोटे हैं उमर में ही बच्चों की शादी कर दी जाती थी फिर polygammy, तो एक-एक आदमी चार-चार ओरते रख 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 रखा है तो भाई किसी एक independent lady की कोई आप कह सकते हैं independent existence थी ही नहीं नहीं उसकी सोच में उसकी independent existence थी नहीं उसके personal space में कोई उसकी independent existence थी और बाहर जाना तो उसका बैसे ही मुश्किल था अगर high class की woman है तो आप देखो कि woman की हालाद बहुत खराब थी और खासकर जो हिंदू videos थी उनकी हालाद बहुत खराब थी पहले तो उनको बोलते थे कि सती में बठाल के इसको जला दो कहो मालो गलती से कोई बच गई तो भाईया उसको जीने नहीं देते थे यह हालाद थे हिंदू society के अच्छी यहाँ पर एक viewpoint दिया है Abbott Abyss ने इन्होंने बोला है कि 19-वी शताबदी की शुरुवात में एक चीज बहुत अच्छी बोली इन्होंने देखे इन्होंने क्या कहा है ए हिंदू woman can go anywhere alone even in the most crowded places and she never and she need never fear the impertinent looks and jokes of idol lounge तो कुछ ना कुछ आवारा बेवकुप गुमते ही रहते है कि आख मार दी सिटी मार दी है इस टाइब की चीज़ें उस समय पर कभी नहीं होती थी एक हिंदू woman के साथ यह Abbott Abyss का बोलना है तो कुछ अच्छे कमेंट्स भी आये हैं उस time की society के लिए अच्छा अगर डावरी की बात की जाए तो डावरी बहुत ज़दा प्रेविलेंट थी खासकर बंगाल के लाके में डावरी बहुत ज़दा प्रेविलेंट थी और केवल हिंदूओं में नहीं मुस्लिमों में ही प्रेविलेंट थी पॉस्लिमी चोड़ो, अंग्रेजों में थी डाउरी, तो भाईया पॉर्तुगीस प्रिंसेस की शादी, इंगलेंड के राजा से थी, जो बॉम्बे आईलेंड डाउरी में दे दिया, तो भाई इंडियन सुसाइटी को वो कैसे निचा हुआ बोल सकते हैं, इंडियन सुसाइ को करना चाहिए, तो कौन थे तो अंबेर के राजा था, राजा सवाय जैसिंग, राजा सवाय जैसिंग was a man of science, he was a man ahead of his time, no doubt about it, फिर एक मराठा जनरल थे परशुराम भाव, इनको भी देखके लगा कि इन वीडियोस के लिए हमको कुछ करना चाहिए, इनोंने कोशिश भी करने की, बट उस समय पे society के जो लोग थे न, उनकी mental हालत इतनी ज़्यादा खराब हो गई थी, कि अगर कोई कुछ करना भी चाहिए, सती प्रता को रोकना भी चाहिए, तो वो रुखने नहीं देंगे, आपको एक बात पता होगी, अकबर ने भी सती को रोकने की कोशिश की वो भी नहीं रोक पाया, अकबर जैसा राजा सती प्रता को नहीं रोक पाया, पॉर्तुगीज ने तो जिस इलाके पर कब्जा किया, वहाँ पर सती बैन ही कर दिया, तो उनकी तो अलगी बात होगी, लेकिन अकबर, राजा सवाय जैसिंग, मराठा जनरल परशु नाम आगे चलते हैं, अच्छा, स्लेवरी की बात की जाए, तो क्या उस समय पर गुलाम थे, इंडिया में, बिल्कुल गुलाम थे, तो बहुत सारे यूरोपन ट्रेविलर्स और एड्मिनिस्टेटर्स आयें इंडिया में, उन्होंने बताया है कि भाया, सत्तुरी शताबदी इ काम करने के लिए, वो अफ्रीका से जाते थे, ऐसा नहीं है, इंडिया से भी भाई, स्लेव्स को बेचा गया है, और इंडिया से भी यूरोप के लोगों ने स्लेव्स को खरीद के लेके गए हैं, ठीक है, और यूरोपन कंपनी जब यहां पर आई तो थोड़ी स्लेवरी ब जो की बाहर से लाए जाते थे और इंडिया में बेचे जाते थे, अब आप बोलो कि दोस्तों यह अबिसीनियन क्या है, यह जो अबिसीनियन स्लेव्स को इनकी प्रोवस के लिए जाना जाता था, इनकी ताकत के लिए जाना जाता था, इनकी ताकत के लिए जाना जाता था, और इन Abyssinian slaves के बारे में ये बोला जाता था कि इनके कोई personal relationships नहीं थे और ये जबरदस्थ ability होती थी इन slaves की तो Muslim India में जो ताकतवर chief होते थे न वो इस तरीके की slaves को खरीदते थे तो इस तरीके की slaves को बाहर के market से अफ्रीका वगरा से लाया जाता था सूरत मदरास और कलकत्ता में इनको बेचा जाता था हलाकि ये ट्रेट फ्रवा कम लेवल पे था ठीक है ये personal लेवल पे किसी से involved नहीं होते थे कजब की इनके अंदर capability होती थी और आप देखोगे कि इनके पस बहुत physical ताका तो physical ability इनकी बहुत तगड़ी थी खास बात ये थी कि अगर आपकी किसी के साथ emotional ties नहीं है तो वो बंदा आपके तरफ loyal रहेगा तो ये कहा जाता था ये जो abysynian slaves आते थे ना ये बहुत loyal होते थे अपने masters की तरफ तो ये इंडिया में में बेचे जाते थे अचा देखते हैं इंडिया में जो राजे रजवारे थे उनकी यहां पर slavery कैसी थी भाई उनकी यहां बिल्कुल slavery थे क्या होता था कि गरीबी बहुत थी उस समय पर जो आम आदमी होते थे ना अगर मान लिजे कि वो economic disrupts की वरेसे अपना tax नहीं दे पाए यहां मान लिजे फैमिन आ गई बाढ़ आ गई कोई natural calamity आ गई वो बिल्कुल गरीब पढ़ गया उनके पास कुछ नहीं बचा तो वो अपने किसी बच्चे को ऐसा safe दे देंगे तो उस बच्चे को फिर ऐसा slave बढ़ा किया जाएगा जो higher classes होती थी खत्री की राजबूत की कायस्त की वो लोग women slaves को hire करते थे उन women slaves को वो लोग domestic कामों के लिए रखे रहे थे तो आप देखोगे दोस्तों कि भले ही slavery की प्रथा थी इंडिया में लेकिन ये slavery की प्रथा इतनी बुरी नहीं थी जितनी यूरोप में थी फ्रांस में, इंग्लेंड में, यूरोप में औ slaves को slave का status दिया जाता था, ठीक है, अक्सर कर ऐसा होता था कि slaves की आपस में शादी करा दी जाती थी, और इनके जो बच्चे होते थे दोस्तों, वो free citizen माने जाते थे, वो किसी के slave नहीं माने जाते थे, तो ये चीज अच्छी थी इंडिया की, फिर आप देखोगे development in art, architecture and culture, आपको पता है, मुगल अंपायर का decline हुआ, जब मुगल अंपायर का decline हुआ, तो कोई centralized ruler रहा नहीं, पैसा रहा नहीं, अच्छा ये मुगल अंपायर में, जब art, architecture की deflight की बात होती है न, तो वो decline तो औरंग जेब के समय से ही हो गया था, तो जब औरंग जेब राज में आय दराशिकों को मार के शा जहां का बेटा था वो, औरंग जेब ने आते ही painting और music जैसी कलाओं को discourage किया, उसमें उतको उपर newt ने दिया, तो बहुत सारे painters, sculptors, architecture वाले जो talented लोग थे, वो मुगल कोट को छोड़के बाहर निकल गए, तो वो आजपास की कोट में जाने लगे तो कुछ लोग, हैजराबाद की कोट में चलेगे, कुछ लोग, लखनो कोट में चलेगे, जैपूर में, मुर्शीदाबाद, जो की मंगाल में, पटना, कश्मीर यहां सब चलेगे, और वहाँ पे उन्होंने अपना talent का इस्तमाल करके architecture तरणा खड़ा किया, तो लखनो में असफुद दौला थे, असफुद दौला ने बड़ा इमाम बड़ा बनवाया, 1784 में, अभी भी लखनो का सबसे important tourist spot है, वो बड़ा इमाम बड़ा है, पिर 18-वी शताबदी के पहले हाफ में, 18-वी शताबदी के पहले हाफ में, 17-100 से लेके 1750 तक, राजा सवाय जैसिंग पिंक सिटी बनवाई, जैपूर के और पांच astronomical observatories बनवाई, कहां कहां, दिल्ली, जैपूर, बनाराज, मतुरा, उज्यन, अचार, राजा सवाय जैसिंग की बात ही अलगती है, दोस्तों, इन पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंग, कभी मौका मिला, राजा सवाय जैसिंग एक scientific आदमी थे, देखिए दोस्तों, जैपूर सिटी आज की डेट में देखिए क्या जबरदस सिटी है, उसका credit आजा सवाय जैसिंग को जाता है, यह जो five astronomical observatory हैं, दिल्ली जैपूर बनाराज पत्रा हो जाएं, दिल्ली बाली दो देखी होगी उन लोगोंने, जो लोग द देख सकते थे, तो आप देख सकते हैं कि उस समय पे भी astronomy को promote किया राजा सवाय जैसिंग, जिस समय पे लोगों को पढ़ना लिखना नहीं आता था, राजा सवाय जैसिंग, astronomy में इंट्रेस्ट रख रहती, फिर केरला के साउथ में आते हैं, साउथ में केरला में आते हैं, वहाँ पर पदमनापुरम palace में आपको बहुत अच्छी-ची mural paintings मिलेंगे, architecture मिलेगा, अब आप बोलोगे, mural paintings क्या होती है, mural painting दोस्तों यह होती, माली जो कोई बड़ा सा महल है, तो महल की दिवार के उपर यह आपने कोई painting मनवा दी, या महल की जो छट आपको नजर आ रही आपका जो बेस है, वो वाल होगे, वो सीलिंग होगे, वो पिलर होगे, इनको mural का आ जाता है, फिर बहुत सारे नैने स्कूल आया painting के, राजपूता नाम आया, कंगडा स्कूल आया painting का, painting बहुत तेजी से बड़ी दोस्तों, literary life की बात करेंगे, तो 18 शताबदी में भाई आप देखोगे, उर्दू language और poetry बहुत तेजी से बड़ेगी, बहुत तगड़े उर्दू poet सामने आए, जिसे मिर्जा गालिख, 19 शताबदी में मीर, सौधा, नजीर, मिर्जा गालिख का तो नाम आप में सुना ही होगा, फिर language में भी इजाफा हुआ, progress हुई, सितार poetry के थूँ, सितार poetry के एक बहुत तगड़े exponent थे, बहुत तगड़े perfectionist थे, जिक नाम था तयू मनवार, 176 से लेके 1744 में एक्टिव थे, तयू मनवार ने एक movement चलाया है, उन्होंने बोला ही, जो temple rule movement है, ये जो धरम के ठेकेदार ब चलाया है, उनके खलाफ आंदोलन चलाया है, तयू मनवार जी ने, तो एक important, अच्छा, उस समय पर आंदोलन चला ना, बड़ी बात थी, उस समय पर आवाज उठा ना, बड़ी बात थी, चोकि जो higher class थी, वो काफी ताकत वर थी उस ताइम के, फिर एक पंजावी literature में एक famous epic है भे, ही रांजा, romantic epic है यह, इसको compose किया था, वारिश शाह जी ने, सिंधी लिटरिचर में आपको मिलेगा कि शाह अब्दुललतीफ जी ने रिसालो को compose किया, जो की collection थी, poems की, तो यह कुछ examples से दोस्तों, अब हम देख लेते हैं summaries chapter के, और फिर इसको खतम करते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि मोगल empire decline कि, जल्दी जल्दी बताता हूं, चुकि मैं सब पढ़ा चुका हूं, तो weak successors थे, ठीक है, pressure को समाल नहीं पाए, empire को समाल नहीं पाए, चुकि मोगल empire एक despot था, एक totalitarian state था, तो जो ruler था, उसके character पर depend करता था, empire कैसा चलेगा, फिर कोई law of succession नहीं था, मतलब एक जब ruler मरेगा, तो उसके बाद कौन गद्धी पर बैठेगा, इसके बारे में कुछ भी किसी को नहीं पता था, तो हमेशा लड़ाईयां होती रहती थी, औरंग जेप की religious policy बहुत गलत थी, जाट भी नराज हो गया, मरठा भी नराज हो गया, सिख भ पस यही सब करते रहते थे, और कुछ भी नहीं करते थे, मुगल अंपायर बहुत बढ़ा हो गया था, एक centralized ताकत के लिए मुगल अंपायर पर rule करना बहुत मुश्किल हो गया था, फिर मुगल अंपायर पर लगातार बाहर से invasions हो रहे थे, नादर शाह का attack हमने बात की द पड़ रहा था, जिसकी वाईसे Central Mughal Treasury खाली हो गई, फिर आप देखोगे European Companies भी आ गई, तो Portuguese Company, Dutch Company, English Company, French East India Company, वो भी power politics में involved हो गई, जमीनदार इदर उदर shifting करते रहते थे, जागिरदारी crisis होगी, वो मैंने आपको पहले बता दिया, तीन तरीके के regional states उटके सामने आए, एक तो successor states थे, जिसमें हैदराबाद, बंगाल, अवत था, बहुत डीटेल में बात की मैंने, new states उटके आए, जिसे सिख, मराथा, जाठ, अफगान, independent states सामने आए, जैसे की हैदर एली के अंदर मैसूर, बाद में टीपो सल्तान, किंग मार्कंड वर्मा के अंदर के अंदर क तेजी से उठ रहा था, प्रॉब्लम यह हो गई थी, बाहर की कंपनिया आके इसमें इन्वाल होने लगी थी, जो centralized leadership थी, औरंग जेब के बाद की जो leadership आई, वो कुछ समय के बाद trade की importance को समझ नहीं पाया, जो लोग समझ पाया, वो उसको control नहीं कर पाया, फिर education की बात की तो education बहुती ज़्यादा पिछड़ी होई थी, पाठ शाला में education होती थी, मकताब, मकताब में मुस्लिम बच्चे पड़ते थे, पाठ शाला में हिंदू बच्चे पड़ते थे, इसके बारे में मैंने आपको last time बताया तो दोस्तों, और society में किस तरीकी के वर्ण थे, सब क Muslim society में आपका subcast system, यह सब तो मैंने आपको इस वीडियो में समझाई दिया, तो थोड़ा जल्दी-जल्दी मैंने चीजें बताएं दोस्तों, ताकि वीडियो अच्छी, मतलब काम भर की चीजें आपको कम से कम समय में मिल जाए, अगले वीडियो में हम लोग chapter 5 शुरू करे और देखिए दोस्तों, थोड़ा सा काबू रखी है, आप में से बहुत सारे लोग बोलते हो कि ठीक एसार वीडियो जल्दी बना तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि प्रिलिम से पहले यह लक्षमी कान spectrum दोनों complete हो जाए, मेरी तुब एक पूरी कोशिश रहेगी, जितन निटेज वीडियो बन सकती है, एक निटेज बनाओंगा, थैंक यू फो वाचिं इस वीडियो, थैंक यू फो यह सपोर्ट, जितने अधर लोग साथ शेर कर देंगे, जितने अधर लोग देखेंगे, वो आटोमेटिकली एक बूस्त देते हैं दोस्तों, तो प्लीज शेर दुरू करें वीडियो को, गुट बैक